पूदेशनल वियू के उपर चार्चा स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग वन डे चार्ट को देखते हैं सबसे पहले निफ्टी के उपर बातचीत करते हैं पूदेशनल डिसकुशन आप लोग के साथ मैं स्टार्ट करूँ अभी भी निफ्टी का अगर हम आज का लो दे यह क्या रहा है यह क्या रहा है नाइंटीन शेक्स एट इट इट इस इट यह ट्वेंटी वन डेस कई में चैल्कुलेट हो कर रहा है और निफ्टी का आज का जो डेल हो है तो यह मेरे खास जहां पर मेरा ओफिस है उसी के आसपास कुछ कंस्ट्रक्शन विलेटेड काम चल ला है तो शायद आपको कुछ डिस्ट्रबेंस पैदा हो कहीं मुझे लगता है पडूस वाले आफिस में ड्रिल मशीन चल रही है तो उससे कुछ डिस्ट्रबेंस आपको आ सकता है तो अभी अगर हम आज के डेलों के बात करें तो 9691 ऐसा लग रहा है कि 21 देज का जो एमें वह एक अच्छे सप्रोर्ट के तोर पर काम कर रहा है अब एगर हम आज का डेलों देखें और 21 डेक्रशन भाती हमें संकेत दे रहे हैं कि नाइंटीन सेवन हंडेट कुड़ बी अ गुड़ सपूर्ट ये बात सामने निकल करके आ रही है और इसके नीचे जो एक अनदर लेवल है वो लेवल मैं यहां पर माग करना चाहूंगा ये 50 डेज के एक्सपोनेशन मुझे अब लेज़ हैं जो कि नाइंटीन फाइब ना का लेवल निफ्टी के लिए मैं पूर्ण दिखाई दे रहा है निफ्टी में ऊपर की बात करें तो एक लेवल है जिसको लगातार मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूं और वो ये लेवल है लगातार मैं आप लोगों के सामने इसको प्रेजेंट करा हूं ये नाइंटी ये तो नाइन्टीन एट हंड़ेट टू एट हंड़ेट फिफ्टी ये अपने आप में एक र्जिस्टेंस का जोन है तो निफ्टी में अगर हम चाट को identify करें चार्ट को हम समझें तो नीचे की तरफ 9700 और उपर की तरफ 9800 से 850 ये एक resistance का zone है जो की चार्ट की उपर मुझको दिखाई दे रहा है अब मैं Y analysis आप लोग के सामने present करना चाहूंगा और इसके लिए Nifty पर sensible के मादियम से डेटा में आपनों के साथ शेयर कर रहा हूं यहाँ पर पहले open interest देख लेते हैं यहाँ पर भी same situation 9700 यह आप देख सकते हैं green bar जो की puts के अंदर open interest को बता रहा यह put का हुआ है तो 9700 एक बहुत ही strong support के तोर पर हम लोग को दिखाई दे रहा और 9800 यह हम लोगों को call side का हुआ ही represent करा और यह strong resistance के तोर पर दिखाई दे रहा है तो chart के उपर भी वही बाते हैं chart के उपर भी वही points हैं जो बाते हमको open interest के माध्यम से दिखाई दे रही है तो open interest की इस्तिती और chart की इस्तिती जो है वो correlate कर रही है ऐसा मेरा मानना है तो 9700 से 9800 यह एक range हम लोगों को दिखाई दे रही है और यह काफी मजबूत range है मुझे ऐसा लगता है यह range टूटेगी तो शायद further पर हम लोगों को direction देखने को मिल सकती है यहाँ पर अगर हम बात करें आज change in why की तो वाई का change आप लोगों के सामने वाई change हमको बताता है today's action यह बहुत ही महत्पूर होता है आज क्या traders ने आज क्या किया यह मैं बार बार आप लोगों को बताता हूँ आज traders ने क्या किया तो traders ने आज 19700 के उपर जम करके पी writing करी है again यह उसी बात को और मजबूती के साथ present कर रहा है कि 19700 जो है वो एक strong support है traders ने आज जम करके 19800 के लवल के उपर C writing करी है again यह उसी बात को ही present कर रहा है कि 19800 जो है वो एक resistance है तो आज जो Y change हुआ है उसके basis के उपर भी यही range निकल करके आ रही है नीचे की तरफ 19700 और उपर की तरफ 1900800 का लेवल अब यह तूटेगा तो ही किसी भी तरह की कोई भी direction जो है वो बजार के अंदर बनेगी यह nifty के बारे में मैंने आप लों के साथ बातचीत करी bank nifty के बारे में बातचीत करना चाहूंगा nifty तो relatively stable है लेकिन bank nifty जो है वो मुझको nifty की तुला में weak दिखाई दे रहा है और उसका कारण भी है अगर हम bank nifty के बात करें bank nifty definitely nifty की तुला में ज्यादा weak है और bank nifty weak होगा तो वो nifty को further aggravate करेगा और ज्यादा weak present करेगा क्योंकि यहाँ पर यह जो दो line आपको दिखाई दे रही है यह 50 days का email जो की calculate होकर क्या रहा है 44,608 के उपर और यह 21 days का email यह 21 email यह calculate होकर क्या रहा है लगबग 44,519 के असपास तो bank nifty इन दोनों email के नीचे trade कर रहा है यह अपने आप में चिंता की बात है निफ्टी इसके भी उपर है इसके भी उपर है निफ्टी इन दोनों email के उपर है bank nifty में उल्टा है bank nifty 50 days के email के नीचे भी है 21 days के email के नीचे भी है तो फर्क विल्कुल इदम साफ है फर्क बिल्कुल इदम साफ है bank nifty definitely यहाँ पर weak ही दिखाई दे रहा है अगर bank nifty के अंदर further weakness हम लोगों को देखने को मलती है तो सबसे में पूर लेवल जो मैं यहाँ पर identify करूँगा यह 44,000 का level है 44,000 का level काफी जादा एक में पूर्ट के तोर पर मैं observe कर रहा हूँ अगर हम bank nifty के आज के low की बात करें कि bank nifty ने आज क्या low बनाया तो bank nifty का आज का low जो है आप देख सकते हैं आज यह लोग है 44,000 का low बनतावा दिखाई दिए है bank nifty के अंदर तो 44,000 के लेवल के उपर हम support की बात करें चलिए अब bank nifty के अंदर हम बात कर लेते हैं sensible के उपर sensible के उपर open interest की situation मैं आपनों के सामने present कराँ पहले हम open interest को देखते हैं 18 अक्टूबर के expiry के लिए तो यहाँ पर 44,200 का level हम लोग को दिखाई देता है और यहाँ पर put side का open interest काफी बढ़िया है 44,100 यहाँ पर भी put side का उपर interest काफी बढ़िया है लगिन अगर हम 44,000 का level देखें तो 44,000 के लेवल के उपर हमें put side का open interest वो strongest दिखाई देता है तो हैं तो यह सभी levels अगर हम इन सभी levels के बारे हम बात्चित करें तो यह सभी levels हमको support के तोर पर दिखाई देते है जिसमें 44,200 जो है यह अभी immediate support के तोर पर हम लोगों को दिखाई दे रहा है यह immediate support है 44,200 और 44,000 को जो level है यह मुझे strongest support के तोर पर दिखाई देता है यह strongest support है resistance की बात करें तो 44,300 यह अपने आप में call side को open interest काफी ज़्यादा है और further उपर जाएं तो 44,400 यहाँ पर भी call side को open interest काफी ज़्यादा है और यह resistance की तोर पर काम कर सकता है 44,500 यहाँ पर call side को open interest सबसे ज़्यादा है तो यह strongest resistance की तोर पर हम लोगों को दिखाई दे रहा है तो अभी जो रिजिस्टेंस के सबसे महत्पूर लेवल मुझे को दिखाई दे रहा है वो 44,400 का लेवल दिखाई दे रहा है 44,400 का लेवल तो बैंग निफ्टी के अंदर अगर मैं एक रेंज आइडिन्टिफाई करूँ तो बैंग निफ्टी में मैं उपर की तरफ 44,400 और नीचे की तरफ 44,200 के उपर लाइन खीचूंगा मुझे लगता है ये लवल महत्पूर और इन लवल के तूटने पर फर्दर मूव हम लों को देखने को मैं सकता है यहाँ पर मैं आप लों के सामने चेंज इन उपर इंटर्स भी प्रेजन करना चाहूंगा चेंज इन उपर इंटर्स की मादिम से हम आज का एक्शन देख पाएंगे चेंज इन वाई आज क्या हुआ यह आज का मार्केट एक्शन है तो अगर हम आज देखें 44,200 के उपर हमको पुट राइटिंग दिखाई दे रही है जैसे कि आप यहाँ पर वाच कर रहे है 44,100 के उपर भी हमको पुट राइटिंग दिखाई दे रही है इसको भी आप वाच कर रहे है 44,000 के उपर भी हम लोगों को पुट राइटिंग दिखाई दे रही है इसको भी आप वाच करो तो अगे वही पॉइंट आफ यू निकल करके आ रहा है कोई डिफरेंट नहीं है चावालिज और तीन सो चावालिज और चाज सो के वपर हमको कॉल राइटिंग दिखाई दे रही है इस बात को भी आप यहाँ पर वाच कर सकते हो तो बाते घूम फिर करके वही निकल करके आ रही है जो उपन इंटरस्ट में जो पॉइंट अफ यू सामने निकल करके आया था वही पॉइंट अफ यू हमको यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है तो यह बात मैंने आप लोग के सामने प्रेजन करी निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में अभी यहाँ पर इतनी ही चर्चा मैं कर पाऊंगा फिर निफ्टी के उपर अभी चर्चा कर पाना संभव नहीं है मैं कोशिश करूँगे कि कल से आगे जब रेवियू करूँ तो इंड आफ दे डे आप लोगों के साथ फिर निफ्टी के उपर भी चर्चा कर पाऊंगा तो यह कुछ बाते हैं मैंने आप लोगों के साथ डिसकुस करी है और आज के इस डिसकुशन को मैं यहीं पर यह वाइंड अप करना चाहूँगा मुझे आग्या दिये आप लोगों के साथ कल फिर इसी लाइव स्ट्रीम में मुलाकात होगी तब तक के लिए अग्या दिये मुझे अपना ख्यार लग दिये और खुश रही है मुझे अग्या दिये तेंक्यू सो वरी मच्च फॉर बिंग विद मी इन दिस लाइव स्ट्रीम